Hi guys, welcome to my YouTube channel. So आज हम स्टार्ट करेंगे chapter two the end of bipolarity. ये Class-12th की वो कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स का चैप्टर नंबर टू है। अब शुरुआत करते हैं इन पिक्चर से। ये फर्स्ट पिक्चर है। अब इसमें क्या शो करा गया है, फोकस कर सकते हैं आप नीचे की तरफ। ये शो करता है बर्लिन वॉल को। ये थ्री पिक्चर्स है। फर्स्ट बर्लिन वॉल थी, ये बनी थी जर्मनी में 1961 में, ठीक है। और ये सिंबलाइज करती है, यानी कि शो करती है डिवीजन यानी बंटवारे को between capitalist and communist world को, ठीक है। क्योंकि इसने जर्मनी को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था, क्योंकि हाफ हाफ पार्ट दोनों की आइडियोलॉजीज अलग थी। सो, अब फर्स्ट पिक्चर में हमें दिखाई दे रहा है कि people were trying to break the wall और to see the other part of the Germany, ठीक है। दूसरे हिस्से को देखने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये सेकंड पिक्चर, इसमें दिखाई दे रहा है, देखो, और ये ब्रोक हुई थी यानी कि टूट गई थी 1989 में, ठीक है। अब इसके बाद सबसे फर्स्ट पिक्चर में people making a tiny hole in the wall, people छोटा सा छेद कर रहे हैं वॉल में, बर्लिन वॉल में। सेकेंड पिक्चर में a section of the wall opened to allow free movement. अब एक हिस्सा जो है वॉल का वो खोल दिया गया ताकि फ्री मूवमेंट कर सके लोग, ये यहाँ से। Third, Berlin wall was stood was as it stood before 1989। ऐसी थी बर्लिन वॉल 1989 से पहले। उसके बाद फिर ये ब्रेक कर दी गई थी, तोड़ दी गई थी। अब बायपोलैरिटी मतलब है कि दो कंट्रीज, और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद कोल्ड वॉर एरा जब शुरू हुआ था तो उसमें बेसिकली दो सुपर पावर बची थी, यूएस और यूएसएसआर यानी कि सोवियत यूनियन। तो इसलिए बायपोलैरिटी, ये बायपोलैरिटी यूएस और यूएसएसआर को डिनोट करता है, जो टू सुपर पावर्स थी उस टाइम से। उन दोनों का एंड कब हुआ? 1991 में। अब सोवियत यूनियन क्या था? सोवियत यूनियन को USSR, Union of Soviet Socialist Republic, ये फुल फॉर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यूएसएसआर बना था इन 1917 सोशलिस्ट रेवोल्यूशन के बाद, और ये हुआ था रशिया में। अब ये आइडियोलॉजी क्या है बेसिकली, यानी कि ये किस चीज़ को फॉलो करता है, किस आइडियाज़ को। इसका आइडिया था सोशलिज्म। ये सोशलिज्म को सपोर्ट करता है और कैपिटलिज्म के को अपोज करता है। और इसका एम है कि वो एक इगैलिटेरियन सोसाइटी बनाए। इगैलिटेरियन मतलब कि इक्वल, जहाँ पर सारी चीज़ इक्वालिटी के बेसिस पर हो, ठीक है। और ये पहला अटेम्प्ट था to abolish private property in Russia.
ये पहला अटैम्प्ट था। And design a society based on equality, और ऐसी सोसाइटी बनाना जो इक्वालिटी के प्रिंसिपल को फॉलो करती है। अब सोवियत यूनियन के मेकर्स जो थे उन्होंने प्राइमेसी, प्राइमेसी यानी कि इम्पोर्टेंस दी थी ज़्यादातर स्टेट को, ठीक है। Soviet Union political system centred around communist party and no other party और अपोजिशन वॉज अलाउड। इसका मतलब है कि वहाँ पर सिर्फ एक पार्टी होगी और कोई पार्टी नहीं होगी, और उस पार्टी का नाम है कम्युनिस्ट पार्टी, और उसके खिलाफ या कोई और पॉलिटिकल पार्टी कॉन्टेस्ट कर ही नहीं सकती, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ पर मल्टी पार्टी सिस्टम है इंडिया में, वहाँ पर यूनी पार्टी था, यूनी पार्टी सिस्टम, यानी वहाँ पर सिर्फ एक पार्टी होगी, कम्युनिस्ट पार्टी यूएसआर में। इसको अब एक ग्रुप था जिसका नाम था, जिसको बोलते थे सेकंड वर्ल्ड भी, और इसको सोशलिस्ट ब्लॉक भी कहते थे। सोशलिस्ट यानी कि जिन कंट्रीज़ की आइडियोलॉजी सोशलिस्ट को फॉलो करती है वो कंट्रीज इस ब्लॉक के अंडर आती हैं, और इसका हेड था यूएसएसआर। यूएसएसआर इस ब्लॉक का लीडर था, वही हेड था इसका, सोशलिस्ट ब्लॉक का, सेकंड वर्ल्ड का। अब हम बात करेंगे कि सोवियत इकोनॉमी कैसे बहुत ज़्यादा पावरफुल बना after second world war. How Soviet Union और USSR became a great power after second world war. Soviet economy थी वो बहुत ज़्यादा डेवलप थी बाकी सभी देशों की कंट्रीज से, सिवाय एक को छोड़कर यूएस। सबसे टॉप पर यूएस, उसके बाद यूएसआर। उसके बाद सेकंड पॉइंट है it has a complex communication network. इसका बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लेक्स कम्युनिकेशन नेटवर्क, यानी बहुत दूर दूर तक फैला हुआ है। इसके पास बहुत ज़्यादा एनर्जी रिसोर्सेज हैं, क्योंकि जो सोवियत यूनियन था वो एरिया में भी बहुत ज़्यादा बड़ा था, ठीक है। इसका जो ट्रांसपोर्ट सेक्टर था वो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट था और वो रिमोटेस्ट एरियाज यानी कि जहाँ तक पहुँचा नहीं जा सकता था वहाँ तक भी वो कनेक्टेड था। फोर्थ पॉइंट हो गया। अब फिफ्थ पॉइंट है, इनकी एक डोमेस्टिक कंज्यूमर इंडस्ट्री भी थी जो पिन से लेकर कार तक हर चीज़ को अपने देश के अंदर ही बनाते थे, यानी कि इम्पोर्ट कम से कम करते थे, ठीक है। अब इसके बाद अब जैसे कि इसकी आइडियोलॉजी थी सोशलिस्ट के बेस पर, अब जैसे इसका नाम सजेस्ट करता है, इसकी आइडियोलॉजी थी, यूएसएसआर की आइडियोलॉजी थी सोशलिज्म को फॉलो करते हैं ये। तो ये यहाँ की जो गवर्नमेंट थी, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट, वो लोगों को सब्सिडीज़ प्रोवाइड करती थी बेसिक चीज़ चीज़ों पर, जैसे कि हेल्थ, एजुकेशन और बहुत सारी वेलफेयर स्कीम्स भी लॉन्च करते थे ये। उसके बाद वहाँ पर कोई बिल्कुल भी अनएम्प्लॉयमेंट नहीं थी, यानी कि वहाँ पर सब लोग किसी न किसी वर्क में एम्प्लॉयड थे। और वहाँ की जो ज़मीन थी वो सारी कौन कंट्रोल करता था या कौन उनका ओनर था, वो स्टेट, यानी कि वहाँ की जो गवर्नमेंट थी, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट। अब सोवियत सिस्टम के कुछ कमियाँ बताई गई हैं इसमें कि उस टाइम पर क्या क्या कमी थी। वो बहुत ज़्यादा ब्यूरोक्रेटिक और अथॉरिटेरियन था, यानी कि बाकी जैसे इंडिया में जुडिशरी को पावर है या चेक एंड बैलेंस सिस्टम है, एक दूसरे पर नज़र रख सकते हैं, यानी कि फ्रीडम इक्वालिटी इंडिया में ज़्यादा है। और अथॉरिटेरियन मतलब है कि किसी एक ही अथॉरिटी होना, यानी बेसिकली राजा का रूल, उसी तरीके से, ठीक है। तो अथॉरिटेरियन मतलब ये हो गया। उसके बाद वहाँ पर लैक ऑफ डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी की कमी थी बहुत ज़्यादा, और absence of freedom of speech, वहाँ पर लोग कुछ कह भी नहीं सकते थे वहाँ पर, क्योंकि उन्हें बोलने की आज़ादी भी नहीं थी। Soviet state has have one party system represented by Communist Party of Soviet Union. ये पहले बता चुका हूँ, एक ही पार्टी का सिस्टम था वहाँ पर। अब वहाँ की जो पार्टी थी वो एक पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी, वो अनअकाउंटेबल थी, यानी कि वो कुछ भी हिसाब नहीं देते थे, उन्होंने टैक्स कहाँ पर खर्च करा, क्यों करा, ठीक है, तो अनअकाउंटेबल थी टू द पीपल. अब यूएसएसआर में बहुत सारी कंट्रीज़ थी, अब उनमें से रशिया जो है वो डोमिनेट करता था बाकी और कंट्रीज़ पर या रीजन्स पर, और बाकी जितने भी कंट्रीज़ या और रीजन्स थे या और उनके यूएसएसआर के अंडर जो रशिया के अलावा और मेंबर्स थे, वो अपने आप को सप्रेस्ड यानी दबा हुआ महसूस करते थे या इग्नोर्ड या नेगलेक्टेड कह सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर डोमिनेंस किसकी रहती थी, रशिया की, और इसी ज़्यादातर डिसीजन भी ये लेता था और नाम आता था सबका, अपने अपनी मर्ज़ी से लिया है, ठीक है। अब इसके बाद आर्म्स रेस, हथियार बनाने की होड़ हुई। मान लो जैसे कि आप हो और आपका कोई दुश्मन है, अब आपके सामने वाला ज़्यादा हथियार है उसके पास, तो आप भी अपने हथियार और मंगाओगे ना। तो यही हुआ यूएस और यूएसआर के बीच में। अब सोवियत यूनियन यानी यूएसआर ने भी मैच करना चाहा यूएस जितने वेपन्स आर्म्स रेस में, लेकिन इसकी बहुत ज़्यादा कीमत देनी पड़ी सोवियत यूनियन को।
और इसके कारण एक चीज़ में अगर हम कहीं ज़्यादा पैसा लगा देते हैं तो जो बाकी चीज़ों पर एक्सपेंडिचर करना होता है, खर्चा करना होता है, वो हमें घटाकर दूसरे पर ज़्यादा जब कर पाते हैं, क्योंकि पैसा किसी के पास लिमिटेड आता है। तो हथियारों की होड़ में, यानी कि सोवियत यूनियन ने आर्म्स रेस हथियारों में पैसे लगा दिए तो सोवियत यूनियन के पास टेक्नोलॉजी, इंफ्रास्ट्रक्चर और लोगों की एस्पिरेशंस को फुलफ़िल करने के लिए पैसे ही नहीं बचे, क्योंकि वो सारा पैसा हथियार बनाने में लग गया था। उसके बाद 1979 में सोवियत यूनियन यानी यूएसआर ने इन्वेजन करा। इन्वेजन कह सकते हैं, अटैक करा अफ़गानिस्तान पर, जिसकी वजह से जो अफ़गान सॉरी सोवियत यूनियन का जो सिस्टम था वो और ज़्यादा वीक हो गया, क्योंकि उसने ज़्यादातर पैसे हथियारों में लगाए थे। अब लड़ाई का खर्चा, ऊपर से आर्मी का, ऑयल का, ठीक है, और जो एयरक्राफ्ट होते हैं उनके पेट्रोल वगैरह में खर्चा, जिसकी वजह से टेक्नोलॉजी और ये सब में और ज़्यादा तो थी इनमें कमी पैसों की, एक्सपेंडिचर की। उसके बाद सिस्टम जो था यूएसआर का वो और ज़्यादा वीक हो गया, और वेजेस जो थे वो फिर भी देने पड़ रहे थे लोगों को, लेकिन प्रोडक्टिविटी और टेक्नोलॉजी क्या थी, गिर रहे थे, क्योंकि उन पर खर्चा ही नहीं करा गया था। अब this led to shortage, अब इसकी वजह से शॉर्टेज हुई सामान की देश में, क्योंकि कोई कितने टाइम तक अपने यहाँ पर कमा सकता है, कोई खाएगा नहीं अगर किसी को वेजेस मिलेंगे तो, ठीक है। अब फूड इम्पोर्ट्स जो था वो इंक्रीज़ हुआ यूएसएसआर में। यूएसएसआर ने बाहर से खाना मंगाना शुरू करा, और जिसकी वजह से जो सोवियत इकनॉमी थी वो धीरे धीरे गिरने लग गई, यानी कम होने लग गई। उसके बाद अब आगे बात करेंगे Gorbachev the disintegration. Mikhail Gorbachev general secretary बने 1985 में कम्युनिस्ट पार्टी की। अब उन्होंने सोचा कि जिस तरीके से हमारी यहाँ की इकनॉमी कम होती जा रही है तो अब हमें कुछ रिफॉर्म्स अडॉप्ट कर लेने चाहिए और अपने सिस्टम में कुछ चेंजेस लाने चाहिए। अब वो चेंजेस थे, गोर्बाचेव ने डिसाइड करा था कि वो अपने सोवियत यूनियन के रिलेशन या अपने देश के रिलेशन अच्छे बनाएगा वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ, यानी बेसिकली यूएस के साथ, और वहाँ पर यूएसआर में डेमोक्रेसी को लाएगा, ठीक है। अब जो पीपल थे ईस्ट यूरोपियन कंट्रीज़ के, यानी कि जो यूएसएसआर के मेंबर्स थे ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ के, अब उन्होंने प्रोटेस्ट करना शुरू करा सोवियत कंट्रोल के अगेंस्ट।
यूएसएसआर में टोटल पंद्रह रिपब्लिक्स थी, उनमें एक रशिया था और बाकी ज़्यादातर सारी ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ थी। ठीक है, यानी पूर्व यूरोपीय देश। अब उन सबने प्रोटेस्ट करना शुरू करा सोवियत यूनियन यानी यूएसआर या रशिया कह सकते हैं, उसके कंट्रोल के ख़िलाफ़। तो गोर्बाचेव ने इस बीच कुछ भी इंटरफेयर नहीं करा जब ये सब डिस्टर्बेंसेस हो रही थी। और कुछ रिफॉर्म्स जो एडॉप्ट करे थे मिखाइल गोर्बाचेव ने, अब जो उसकी पार्टी के अंदर और लीडर्स थे वो भी उनके उन रिफॉर्म्स के ख़िलाफ़ थे। यानी कि एक अकेला गोर्बाचेव ने ये रिफॉर्म्स करे, उसके अलावा बाकी जितने भी लीडर्स थे उस पार्टी का, कम्युनिस्ट पार्टी के, उन सबने उसका अपोज करा। उसके बाद एक कूप हुआ। कूप कह सकते हैं कि सडन चेंज ऑफ गवर्नमेंट, किसी भी गवर्नमेंट का तुरंत बदलाव कर देना 1991 में। That was encouraged by communist party hardliners. अब लोगों ने इस बीच फ्रीडम को देख लिया था, क्योंकि इस टाइम जब 1985 में ये बना था तो इसने कुछ रिफॉर्म्स करे। अब रशिया में सब लोगों ने थोड़ा थोड़ा फ्रीडम को टेस्ट करा, उन्हें अच्छा लगा कि फ्रीडम ज़्यादा अच्छा है अथॉरिटेरियन सोसाइटी सोसाइटी से तो। तो उन्होंने वहाँ के जो पीपल थे उन्हें पुराना स्टाइल रूल पसंद नहीं आया और नए फ्रीडम वाले आइडियोलॉजी को बेसिकली कह सकते हैं उन्हें फ्रीडम पसंद आई। उसके बाद आता है बोरिस येल्त्सिन। ये नेशनल हीरो बन जाता है इन अपोजिंग दिस कूप। जो मिलिट्री कूप हुआ था मिखाइल गोर्बाचेव गवर्नमेंट के अगेंस्ट, तो इसके ओपोज इसका ओपोज करा था बोरिस येल्त्सिन ने। ये नेशनल हीरो बन जाता है बाद में। येल्त्सिन बाद में इलेक्शन भी जीत जाता है रशियन रिपब्लिक की। 1991 में सोवियत यूनियन जो था वो रशियन रिपब्लिक बन जाता है और उसके बाद येल्त्सिन वहाँ के इलेक्शन जीत जाता है। And power begin to shift from the Soviet centre to the republics. अब पहले जो यूएसएसआर में था सारी पावर रशिया के हाथ में थी, लेकिन अब धीरे धीरे बाकी देशों के हाथ में भी जा रही थी। ये बात इस पॉइंट में लिखी गई, रिपब्लिक से नहीं कहते हैं जो अदर मेंबर्स थे। अब सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स यानी कि जो सेंट्रल एशियन मेंबर्स थे यूएसएसआर के, अब वो रहना चाहते थे सोवियत यूनियन यूएसएसआर के अंडर। क्यों? क्योंकि यूएसएसआर बदले में उन्हें कुछ बेनिफिट्स देता था, हथियार देता था, उन्हें प्रोटेक्शन देता था अपने दुश्मनों के ख़िलाफ़, इस वजह से। 1991 Under the leadership of Yeltsin, Boris Yeltsin में के अंडर रशिया, यूक्रेन और बेलारूस, ये तीनों मेजर रिपब्लिक्स यूएसएसआर को डिक्लेयर कर देती है कि ये डिसबैंड हो गया। डिसबैंड यानी कि सस्पेंड कर दिया गया, ऐसे ये सेपरेट अलग हो गया है। और जो कम्युनिस्ट पार्टी थी यूएसएसआर की, उसे बैन कर दिया गया है। और उसके बाद कैपिटलिज्म और डेमोक्रेसी को एडॉप्ट कर लिया था। ठीक है, आप ये तीनों रिपब्लिक्स इस नाम से भी याद रख सकते हो, रब, R U B, Russia, Ukraine, Belarus, इन तीनों मेजर रिपब्लिक्स ने डिक्लेयर करता 1991 में कि ये जो सोवियत यूनियन का सिस्टम है ये डिसबैंड हो गया है। अब जो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स कह सकते हैं, जो नहीं मान रहे थे सेपरेट होने, जो सेपरेट होने के खिलाफ थे, तो उनके लिए भी कुछ काम करा गया था। जैसे अब ये डिसइंटीग्रेशन यानी कि सेपरेशन हो गया था यूएसएसआर का, और उसके बाद फॉर्म कर दिया था Commonwealth of Independent States, CIS. CIS form कर दिया जाता है उस यूएसएसआर के ख़त्म होने के बाद, और ये सरप्राइज़ होता है बाकी सभी रिपब्लिक्स के लिए। सभी रिपब्लिक्स को यूएसएसआर से बाहर निकाल दिया जाता है क्योंकि वो बैन हो जाता है। और ये इशू जो था, जैसे सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स वाले भी नहीं मान रहे थे अलग होने से, अब ये इशू इस वजह से, ये इशू सॉल्व कर दिया गया था क्योंकि जितने भी मेंबर्स थे यूएसएसआर के अंडर, उन सबको founding members of CIS बना दिया गया था। रशिया बन गया था सक्सेसर ऑफ सोवियत यूनियन और सक्सेसर ऑफ यूएसएसआर। और जो सिक्योरिटी काउंसिल में सीट थी सोवियत यूनियन यानी यूएसएसआर की, तो उसका भी सक्सेसर रशिया बन गया था। अब ये डिसइंटीग्रेट क्यों हुआ? Why did the Soviet Union disintegrate? सबसे पहले इकोनॉमिक स्टैग्नेशन। स्टैग्नेशन मतलब होता है कि कोई भी चीज़ कहीं पर रुक जाती है, उसके बाद ग्रो नहीं करती, ठीक है, यानी स्टॉप हो जाती है बेसिकली। तो economy stagnation because many years led to several consumer shortages. Soviet economy use much of its resources maintaining nuclear weapons और आर्म्स। अब सोवियत यूनियन के पास जितने भी रिसोर्सेज थे, उसने ज़्यादातर रिसोर्सेज तो हथियार बनाने में लगा दिए। ये भी एक कारण है जिसकी वजह से उस पर इकोनॉमिक बर्डन पड़ गया था बहुत ज़्यादा।
अब थर्ड पॉइंट है कि कम्युनिस्ट पार्टी जो थी वो अनअकाउंटेबल थी, यानी लोगों को हिसाब नहीं देती थी कि उसने कहाँ पर पैसा इन्वेस्ट करा और कहाँ पर नहीं, नॉट अकाउंटेबल थी। तो उसके बाद जो वहाँ के ऑर्डिनरी पीपल थे वो सब एडमिनिस्ट्रेशन के, वहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था वो बहुत ज़्यादा ख़राब था यूएसएसआर का, और वहाँ पर करप्शन यानी रिश्वत भी बहुत ज़्यादा चलती थी। ये भी दो, एक, दो, तीन, चार, चार रीजन्स हो गए। और फिफ्थ रीज़न है गोर्बाचेव के रिफॉर्म्स, जिसने प्रॉमिस करा था कि वो डील करेगा इन प्रॉब्लम्स के साथ। फिफ्थ पॉइंट ये है। टोटल ये फाइव पॉइंट है जो कारण बने सोवियत यूनियन के डिसइंटीग्रेशन यानी सेपरेशन के। अब जो बाकी मेंबर्स थे यूएसएसआर के, एक पॉइंट ये भी हो सकता है सिक्स पॉइंट, कि उनके बीच में देशभक्ति यानी नेशनलिज्म की जो फीलिंग थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। और जो उसके अंडर यूएसएसआर के अंडर बहुत सारी रिपब्लिक्स थी, रशिया, बाल्टिक रिपब्लिक, तीन मेम, तीन चार मेंबर कंट्रीज़ को डिनोट करते हैं, एस्टोनिया, लैटविया, लिथुआनिया, इन तीनों को इकट्ठे बोलते हैं बाल्टिक रिपब्लिक। और बहुत सारे थे यूक्रेन, जॉर्जिया, इन सबने इमीडिएट कॉज करा अलग होने में, क्योंकि इन ये सब भी चाहते थे कि अलग हो जाए हम, ठीक है। उसके बाद और कारण थे, लास्ट लीडर सोवियत यूनियन के थे मिखाइल गोर्बाचेव, ठीक है, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है ये तो। उसके बाद कॉन्सिक्वेंसेज यानी रिजल्ट क्या रहे डिसइंटीग्रेशन अलग होने की। कोल्ड वॉर की जो लड़ाई थी वो ख़त्म हो गई, the end of cold war confrontations. अब जो अब लड़ाई बंद हो गई कोल्ड वॉर की, तो जो हथियार बनने लग रहे थे, हथियारों की होड़ हो रही थी, वो भी बंद हो गई। The end of the confrontation demanded an end to this arms race. Third point कि जो पावर रिलेशंस थे यानी कि जो रिलेशंस थे यूएस और यूएसआर के बीच, वो भी चेंज होने लग गए। और जो पहले यूनिपोलर सिस्टम था जहाँ पर अब दोनों ये सॉरी अब मान अब कोल्ड वॉर ख़त्म हो गई तो दो सुपर पावर तो रहेंगे नहीं, क्योंकि यूएसआर की जो इकोनॉमी थी वो तो डिसइंटीग्रेट हो गया, तो यूएसआर हट गया है, तो बचा क्या। अब पॉसिबिलिटी थी कि या तो हमारा यूनिपोलर सिस्टम बनेगा या फिर मल्टीपोलर सिस्टम। यूनिपोलर सिस्टम यानी कि सिर्फ पूरे वर्ल्ड में सिर्फ एक कंट्री का रूल होगा, वो है यूएस। या फिर दूसरा ऑप्शन था मल्टीपोलर वर्ल्ड, कि इस पूरे वर्ल्ड में सभी कंट्रीज़ का मेजर रोल होगा और वे सभी इम्पोर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे इस इंटरनेशनल सिस्टम में।
उसके बाद फोर्थ पॉइंट है emergence of many new countries. अब यूएसएसआर था, उसमें टोटल फिफ्टीन रिपब्लिक्स थी, ठीक है, जो पहले एक माने जाती थी। अब ये बट गया तो फिफ्टीन अलग हुए, तो कितनी हुए? फिफ्टीन कंट्रीज एमरजेंस एमर्ज हुई, emergence of many new countries. और हाँ, एक क्वेश्चन शॉर्ट में ये भी आता है, विच ऐसा कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जो कोल्ड वॉर के आसपास बना था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बना था, कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड पर, जो आज तक ऑपरेशनल है, उसका नाम है NATO, North Atlantic Treaty Organization, और ये बना था 1949 में, और उसके 12 मेंबर्स हैं। अब इसके बाद बात करते हैं शॉक थेरेपी। शॉक थेरेपी क्या है? ये बहुत ज़्यादा पेनफुल प्रोसेस था ट्रांजिशन यानी चेंज होने का from an authoritarian socialist system to a democratic capitalist system. बहुत ज़्यादा कठिन कह सकती है प्रोसेस था चेंज करने का, क्योंकि पहले ये सारा अथॉरिटेरियन था, सोशलिस्ट था, अब वो क्या बन गया, डेमोक्रेटिक और कैपिटलिस्ट। और ये किसने कराया था ये shock therapy? It was basically influenced by World Bank and IMF. Basically इतना ही है शॉक शॉक थेरेपी में। अब इसके रिजल्ट या कॉन्सिक्वेंसेस देखते हैं। अब इसका पहला कॉन्सिक्वेंस या रिजल्ट था, बहुत सारी जो स्टेट कंट्रोल्ड इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स थे, यानी कि बेसिकली जो रशिया में बहुत बड़ी बड़ी स्टेट के अंडर इंडस्ट्रीज थी, स्टेट इंडस्ट्रीज थी, बेसिकली वो कोलैप्स हो गई, यानी वो सब ख़त्म हो गई, कोलैप्स कर गई, फर्स्ट पॉइंट। और जितनी भी ये बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ थी स्टेट के अंडर, वो सब सेल पर लगा दी थी प्राइवेट कंपनीज़ के लिए। Second point, largest garage sale in history. इस वर्ड से डिनोट करा जाता है क्योंकि बहुत सारी वैल्यूएबल इंडस्ट्रीज़ थी जो यूएसएसआर की, वो अपनी वैल्यूज़ के नीचे अंडर वैल्यूड रेट पर सोल्ड आउट कर दी गई थी, ठीक है। अब इसके बाद थर्ड पॉइंट है, जितने भी सिटीजन्स थे उन सबको वाउचर दिए गए थे कि वो इस सेल में हिस्सा लें, और लेकिन ऐसा हुआ नहीं, और ज़्यादातर लोगों ने अपने वाउचर्स सेल कर दिए इन द ब्लैक मार्केट क्योंकि उन्हें पैसे चाहिए थे। रूबल रशिया की करेंसी है, ठीक है। तो अब जो वैल्यू थी रूबल की, यानी कि रशियन करेंसी की, वो भी धीरे धीरे कम हो रही थी, ठीक है। और जो रेट ऑफ इन्फ्लेशन था वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा था रशिया में।
जो पुराना सिस्टम था सोशल वेलफेयर या सोशलिज्म को जो फॉलो करता था वो ख़त्म हो गया। और विड्रॉल ऑफ गवर्नमेंट सब्सिडीज़, जितनी भी गवर्नमेंट सब्सिडीज़ देती थी वो सब हटा दी गई, जिसकी वजह से पावर्टी और ज़्यादा वहाँ पर बढ़ गई। सिक्स्थ पॉइंट है, वहाँ पर एक माफिया एमर्ज हो गया था। माफिया यानी गैंगस्टर कह सकते हैं, एमर्ज हुआ था in most of these countries. जितनी भी यूएसएसआर के अंडर कंट्रीज थी, फिफ्टीन रिपब्लिक्स थी, उन सब के अंडर ज़्यादातर, और वो कंट्रोल करते थे ज़्यादातर जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती थी वहाँ उन कंट्रीज़ में। और रशिया को डिवाइड कर दिया गया था बिटवीन रिच एंड पुअर, यानी अमीर और गरीब में डिवीज़न हो गया था रशिया में बहुत ज़्यादा। ये पॉइंट आता है, I hope ये विजिबल होगा आप सबको। इनकॉम बैंक, ये रशिया का सेकंड लार्जेस्ट बैंक था, लेकिन ये 1998 में बैंकरप्ट हो जाता है। ठीक है, अब कॉन्स्टिट्यूशन इन सब कंट्रीज के जो यूएसएसआर रिपब्लिक के अंडर आते हैं, इन सब के कॉन्स्टिट्यूशन बहुत जल्दी जल्दी में बनाया गया था। All the constitution of these countries, of all these countries were drafted in a hurry, and Russia has a strong executive president with the widest possible powers. Russia का जो प्रेसिडेंट है वो, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एग्जीक्यूटिव है, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा पावर्स दे दी गई हैं। सेंट्रल एशिया में भी सेम है, वहाँ के भी प्रेसिडेंट को बहुत ज़्यादा पावर्स दे दी गई है। फॉर एग्जांपल, ये दो कंट्रीज़ के एग्जांपल दिए गए हैं इसमें, तुर्कमेनिस्तान और उज़्बेकिस्तान। मान लो वहाँ पर किसी एक पर्सन, कोई एक पर्सन प्रेसिडेंट बन जाता है, उसका टाइम पीरियड एक तो है दस साल, टेन ईयर्स। और अब मान लो आप प्रेसिडेंट हो, आप दस साल तक बन गए और आपके दस साल ख़त्म हो गए। जब ख़त्म हो जाते हैं ना, तो आप अपने दस साल और एक्सटेंड कर सकते हो। अब कोई भी प्रेसिडेंट बनेगा तो, तो यही चाहेगा ना कि वो दस की जगह बीस साल करे, बीस साल तक काम करे। तो ये टोटली बीस ही हो गया, दस जीत गया एक बार, उसके बाद एक्सटेंड खुद ब खुद कर सकता है और उनके खिलाफ कोई ओपोजिशन नहीं है। और वहाँ पर इंडिपेंडेंस यानी जुडिशरी को भी इतनी आज़ादी अभी तक नहीं दी हुई है। ठीक है, अब इकनॉमी जो थी रशिया की वो दो हज़ार यानी दस साल लग गए थे, अब वो रिवाइव करनी शुरू हो गई थी। अब इसके, अब कैसे रिवाइव करनी शुरू हुई, अब इसके पीछे रीज़न है कि रशिया जो था या उसकी जितनी भी यूएसएसआर के अंडर रिपब्लिक्स थी वो सब एक्सपोर्ट करने लग गए नेचुरल रिसोर्सेज, जैसे तेल, नेचुरल गैस और मिनरल्स, इनका एक्सपोर्ट करते थे नेचुरल रिसोर्सेज का।
और जितनी भी कंट्रीज़ आती थी रशिया से मान लो इंडिया तक आना, तो बीच में बहुत सारी कंट्रीज़ आती है सेंट्रल एशियन जैसे तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, कजाकिस्तान। तो ये सब, तो इन सब कंट्रीज़ को बेनिफिट कैसे हुआ, यानी फ़ायदा कैसे मिला? इन सब के रास्ते से पाइपलाइंस बिछा दी गई थी इस वजह से। और जिन कंट्रीज़ के पाइ थ्रू पाइपलाइंस क्रॉस होती थी या जहाँ पे पाइपलाइन लगाई जाती थी, उनके बदले उन्हें रेंट दिया जाता था। अब कुछ इफ़ेक्ट भी रहा था या टेंशन्स भी रहे थे इसके ऊपर। जैसे रशिया की दो मेजर रिपब्लिक्स है, चेचन्या और दागिस्तान। इन दोनों के बीच बहुत ज़्यादा वायलेंट मूवमेंट हुए, लड़ाई हुई थी, ठीक है। और मॉस्को ने कैसे डील करा था इन दोनों की लड़ाई के बीच? मॉस्को ने इन दोनों के ऊपर बॉम्ब गिरा दिए थे, बॉम्बिंग्स कर दी गई थी, जिसकी वजह से ह्यूमन राइट्स का बहुत ज़्यादा वायलेशन हुआ था। सेकेंड पॉइंट, सेंट्रल एशिया में तजिकिस्तान है, वहाँ पर सिविल वॉर चली थी दस साल तक, 2001 तक। उसके बाद रीजन में सेंट्रल एशियन जो रीजन है, सेंट्रल एशिया जो रीजन है, उसमें बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स हुए, जैसे Azerbaijan province of Nagorno Karabakh और कुछ अर्मेनियंस जो थे वो सेपरेट होना चाहते अर्मेनिया से, वो सेपरेट होना चाहते हैं कुछ अर्मेनियन और अर्मेनिया को ज्वाइन करना चाहते हैं। उसके बाद जॉर्जिया में भी और बहुत सारे कंट्रीज, यूक्रेन, किर्गिस्तान, जॉर्जिया, इंपॉर्टेंट ये बेसिकली जो मेनली थी वो हुए हैं। अब आगे आते हैं, मेन पॉइंट ये है सेंट्रल एशियन रिपब्लिक। जैसे ही पता लगा इस एरिया में बहुत ज़्यादा हाइड्रोकार्बन रिसोर्सेज हैं, तो इसको बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक बेनिफिट हुआ कि एक तो ये सेंटर में था, ठीक है, तो अब इसके बेनिफिट्स थे ये। 11 सितंबर 2001 को यूएस पर अटैक होता है, ठीक है, तो उसके बाद यूएस चाहता है कि उसका जो मिलिट्री बेस हो वो इस रीजन में सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स यानी जहाँ पर ज़्यादातर अरब कंट्रीज़ हैं वहाँ पर हो, ताकि वो वहाँ पर उसका दबदबा बना रहे, तो वहाँ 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 पर यूएस अपने मिलिट्री बेसिस बना सके। और and paid the government of all Central Asian states to hire bases and to allow airplane to fly over their territory during the wars in Afghanistan and Iraq. और यूएस ये भी चाहता था कि वो जितनी भी गवर्नमेंट है सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के उन सबको पे कर देगा और वहाँ पर उसके प्लेन चलने चाहिए जब भी लड़ाई होगी यूएस की अफ़गानिस्तान और जब भी किसी भी देश के साथ लड़ाई होगी तो अफ़गानिस्तान और इराक पर यूएस के प्लेन्स उड़ने चाहिए।
उसके बाद फिर रशिया का भी इंटरेस्ट बना था यहाँ पर, क्योंकि रशिया ने सोचा कि मेरा भी दबदबा होना चाहिए यहाँ पर। Russia believes that it should also have his influence in the Central Asian part. China के भी इंटरेस्ट, चाइना का भी इंटरेस्ट सेंट्रल एशियन रीजन पर पड़ा था, क्योंकि ऑयल रिसोर्सेज यहाँ पर थी और चाइनीज़ जो थे वो यहाँ पर सेटल होने लग गए इसके बॉर्डर के आसपास, ताकि वो इनके साथ व्यापार कर सकें। अब एक फिफ्थ पॉइंट मेजर ये है, in eastern Europe, eastern Europe में एक देश था चेकोस्लोवाकिया, ये पीसफुली यानी बिना लड़ाई के बट गया था दो हिस्सों में, कजैक्स और स्लोवाक्स, ये आज भी है। और उसके बाद बहुत ज़्यादा एक कॉन्फ्लिक्ट हुई थी बाल्कान रिपब्लिक ऑफ यूगोस्लाविया में, और उसके बाद ये बहुत सारे प्रोविंसेस में बट गया था, जैसे Croatia, Slovenia, Bosnia and Herzegovina. अब इंडिया और पोस्ट कम्युनिस्ट कंट्रीज़, यानी कि बेसिकली कह सकते हैं जो कम्युनिस्ट पार्टी कंट्रीज़ थी उनके बाद में कह सकते हैं रशिया के साथ इंडिया के रिलेशंस कैसे हैं, इंडिया और रशिया के रिलेशंस। इंडिया के जो हीरोज़ हैं राज कपूर, अमिताभ बच्चन, वो हाउस होल्ड नेम है, यानी कि वो बहुत ज़्यादा फेमस है रशिया में। रशिया और इंडिया दोनों का सेम विजन है, यानी दोनों मल्टीपोलर वर्ल्ड देखना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि पूरा वर्ल्ड जो है उसमें सभी बराबर हों, कोई किसी एक की ज़्यादा डोमिनेंस ना हो। अब इंडिया ने रशिया के साथ बहुत सारे इंटरनेशनल सिस्टम और कलेक्टिव सिक्योरिटी जुड़े हुए हैं, और ये बात मानी जाती है और इंडिपेंडेंट फॉरेन है। और इंडिया और रशिया ने more than 80 bilateral agreement sign करे हुए हैं एक दूसरे के साथ as a part of Indo Russian strategic agreement of 2001। Total 3 point हो चुके हैं इंडिया और रशिया के रिलेशंस के बीच में। उसके बाद इंडिया को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स भी मिलते हैं रशिया से on the following issues, in issues पर, जैसे Kashmir, energy supplies, information, terrorism and access to Central Asia, और बैलेंस करने रिलेशंस चाइना के साथ। और इंडिया जो है वो दूसरे नंबर पर हथियार, यानी कि वो दूसरे नंबर पर हथियार मंगाता है रशिया से। सेकंड लार्जेस्ट आर्म्स मार्केट है इंडिया रशिया के लिए। और इंडिया जो है वो अपने हार्डवेयर के सामान, ज़्यादातर मिलिट्री के हार्डवेयर के सामान रशिया से ही मंगाता है। और इंडिया एक ऑयल इम्पोर्टिंग नेशन है, तो रशिया मदद भी करता है ऑयल क्राइसिस में हमारी।
और बहुत सारे न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम्स या प्लान्स भी इकट्ठे करते हैं और बहुत सारे साइंटिफिक प्रोजेक्ट्स भी खोल इकट्ठे करते हैं इंडिया और रशिया। अब उसके बाद बात करते हैं इंडिया और यूएसएसआर के रिलेशंस कैसे थे। रशिया बना है 1991 में और यूएसएसआर बना था 1917 में, ठीक है। जिसको four parts, three four parts में डिवाइड करा गया। हाँ, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, जूम आउट कर देता हूँ थोड़ा सा, हाँ बस अब ठीक है। Economic, political, military and culture. Economic में ये है कि यूएसएसआर ने हमेशा मदद करी है इंडिया की, जब भी इंडिया पर कोई भी मुसीबत आई है, इकोनॉमिकली मदद करी है, असिस्टेंस दी है। और हाँ, एक और मेजर पार्ट, सोवियत जब हमारा देश आज़ाद हुआ उसके बाद, यानी इंडिपेंडेंट हुआ, तो उसके बाद हमारी जो इंडियन करेंसी है उसे कोई भी एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। तो जो सोवियत यूनियन है वो अकेला ऐसा देश था जिसने हमारी इंडिया की करेंसी अडॉप्ट करी थी ट्रेड करने के लिए, यानी व्यापार करने के लिए। ये दो पॉइंट हो गए। उसके बाद पॉलिटिकल इशू में ये है कि सोवियत यूनियन यूएसआर ने हमेशा हमें सपोर्ट करा है कश्मीर इशू पर यूएन में, और यूएस ने यूएस यूएसएसआर ने हमारी हमें हमेशा सपोर्ट करा है, यानी इंडिया को सपोर्ट करा है जब वॉर हुई थी पाकिस्तान के साथ 1971 में। देखिए इसके दो पॉइंट है, कश्मीर इशू पर सपोर्ट करा और पाकिस्तान के साथ जब वॉर हुई थी 1971 में तब। अब मिलिट्री के साथ क्या है, India received most of its military hardware from the Soviet Union. अब इंडिया जो है वो बहुत सारे अपने मिलिट्री हार्डवेयर सोवियत यूनियन से ही मंगाता है, ये एक पॉइंट हो गया। और बहुत सारे एग्रीमेंट्स करे हैं इंडिया और सोवियत यूनियन ने एक साथ कि वो जॉइंटली प्रोड्यूस करेंगे, एक साथ मिलिट्री इक्विपमेंट प्रोड्यूस करेंगे। कल्चर में आता है हिंदी फिल्म्स जो इंडिया की हैं वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है वहाँ पर, और जो इंडियन राइटर्स हैं वो भी रेगुलरली विजिट करते रहते हैं यूएसएसआर में अपने फ़ैन से मिलने के लिए। सो आज की सो आज का चैप्टर यहीं पर ही ख़त्म होता है। आज हमने करा chapter two, the end of bipolarity. Thank you.